नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस video में आज हम एक समय का संयोग ही कहेंगे कि भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ऐसे ऐतिहासिक मौक़ों पर उपस्थित रहे जहां पर पूरी भारतीय जनता का अटूट विश्वास था कि वहां पर कोई अच्छे रिकॉर्ड्स बनेंगे और वहाँ पर ऐतिहासिक पल काफ़ी सफलतापूर्वक होगा। तो कुछ संयोग ऐसे दिखाई दे रहे हैं अपने भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के साथ में कि अभी तक मैंने सिर्फ दो जगहों का विश्लेषण किया है, वो है Chandrayaan 2 और अभी जो विश्व cup क्रिकेट का हुआ है अहमदाबाद में, उसमें भारत की हार। तो दोस्तों, मैं डिटेल में इस video में अभी आपको विश्लेषण थोड़ा प्रस्तुत करूंगा। उससे पहले मैं बता देता हूं कि इस video में मैं किसी की क्रिटिसिज्म नहीं कर रहा, किसी के विशेष बारे में कोई बात नहीं कर रहा, ना राजनीतिक है, ना कोई सामाजिक, ना किसी के व्यक्तिगत रूप से आपेक्ष लगा रहा हूँ। ये सिर्फ मेरा अपना एक विश्लेषण है छोटा सा, जिसको मैं आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ। इसलिए इसको अदर वेज में न लें, सिर्फ एक सूचनार्थ ही आप इसको समझें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं कि आखिरकार भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के साथ में जहां उपस्थिति दर्ज की गई है, वहां पर क्यों थोड़ा सा अशुभ नज़र आ रहा है। ये सिर्फ एक समय का ही संयोग है, ऐसा नहीं है कि हमारे प्रधानमंत्री जी में कोई कमी है या कुछ ग्रहों का असर है। ये सिर्फ एक छोटा सा समय का संयोग कहा जा सकता है केवल, बस ऐसा बाकी है नहीं। तो दोस्तों, जान लेते हैं कि ऐसी कौन सी दो जगहें हैं जहां पर ऐसा घटित हुआ है। दोस्तों, जैसा कि ऑस्ट्रेलिया ने विश्व cup के Final में भारत को हरा करके करोड़ों भारतीयों की उम्मीदों पर पानी फेरा है और Narendra Modi स्टेडियम में ये काफ़ी पीड़ादायक रहा कि भारत के हाथ में ये खिताब आते आते ऑस्ट्रेलिया के पास खिसक गया। जैसा कि लगातार इस टूर्नामेंट में भारत 10 मैच जीत करके आई थी और जबकि ऑस्ट्रेलिया आठ मुकाबले जीत करके आई थी और ग्यारहवें मुकाबले में भारत Final में ऑस्ट्रेलिया के हाथों हार गया। तो दोस्तों, ये तो रही विश्व कप क्रिकेट के Final की बात, लेकिन जो मुख्य बात हमारे इस video की है वो ये कि प्रधानमंत्री Narendra Modi जी भी वहाँ पर उपस्थित थे और उनकी उपस्थिति होने के बावजूद इतने करोड़ों भारतीयों की उम्मीदों पर पानी फेरना, क्योंकि सारे भारतीय ये दुआएँ कर रहे थे कि भारत ज़रूर ये मैच जीतेगा, Final में जीत करके विश्व कप की trophy भारत के पास होगी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। तो दोस्तों, जैसा कि हम प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को लेकर के ये थोड़ा निष्कर्ष पर आए हुए हैं कि ऐसे दो मौके हमको लोगों को देखने को मिले हैं जहाँ पर प्रधानमंत्री की उपस्थिति थोड़ा अच्छी नहीं रही। जैसे कि पहला जो मौका था जब 7 सितंबर 2019 को प्रधानमंत्री Narendra Modi जी इसरो के कंट्रोल रूम में उपस्थित थे और उस समय Chandrayaan 2 के विक्रम मॉडल को चंद्रमा पर सफलतापूर्वक स्थापित होना था, लेकिन ऐन वक्त पर उसका संबंध भारत के इसरो कंट्रोल रूम से कट गया और विक्रम का जो संपर्क टूटना ये इसरो के लिए काफ़ी धक्का था और वहाँ पर प्रधानमंत्री Narendra Modi जी भी उस मौके पर उपस्थित थे। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री ने वहाँ भी इसरो के साइंटिस्टों को बहुत सांत्वना दी और आगे बढ़ने के लिए उनको प्रेरित किया। प्रधानमंत्री ने कहा था कि इस असफलता से ही हमको आगे बढ़ने के लिए और अच्छी प्रेरणा मिलेगी। और दोस्तों, उसी का नतीजा रहा कि अभी पिछले महीनों में ही भारत ने Chandrayaan 3 की शानदार सफलतापूर्वक चाँद पर लैंडिंग की। और ये सबसे बड़ी बात ये रही कि अब की बार चंद्रयान 3 के लॉन्चिंग के time पर प्रधानमंत्री इसरो कार्यालय और कंट्रोल रूम में नहीं गए थे। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री Modi जी जब वहाँ इसरो में नहीं थे तो शानदार सफलता हासिल हो गई और जब वहाँ पर इसरो कंट्रोल रूम में Chandrayaan 2 के time पर उपस्थित थे, ऐतिहासिक क्षण था, उस time किसी वजह से असफलता हाथ लगी। इसी तरह से दूसरा मौका अभी आपने देखा कि Narendra Modi स्टेडियम अहमदाबाद में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए क्रिकेट विश्व कप Final में भारत हार गया और यहाँ पर भी Narendra Modi जी स्टेडियम में मौजूद थे। उनके साथ में ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री रिचर्ड मार्लेस भी मौजूद थे और इस मौके पर प्रधानमंत्री की उपस्थिति एक बार फिर से थोड़ा अशुभ दिखाई दी कि भारत मैच नहीं जीत सका। ये भी एक ऐतिहासिक क्षण था क्योंकि मेंस का world cup क्रिकेट का Final था और सभी भारतीयों की इस पर निगाहें लगी थी कि भारत जीतेगा, लेकिन ऐन वक्त पर यहाँ भी भारत को निराशा ही हासिल हुई। इस तरह से एक बार फिर से Narendra Modi जी की उपस्थिति यहाँ पर थोड़ा अशुभ दिखाई दी। ये सिर्फ एक सूचनार्थ है दोस्तों, ये एक थोड़ा सा विश्लेषण है कि ऐसे ऐतिहासिक क्षणों पर दो जगहों पर, एक इसरो Chandrayaan 2 के time पर और यहाँ पर क्रिकेट के विश्व कप Final में, दोनों जगह प्रधानमंत्री की उपस्थिति रही और दोनों जगह ही असफलता हाथ लगी। ये सिर्फ एक समय का संयोग हो सकता है, ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री जी ऐसे ऐतिहासिक क्षणों पर उपस्थित रहेंगे तो वहाँ सफलता नहीं मिलेगी। कई मौक़ों पर, कई अच्छी जगहों पर सफलताएँ भी मिली है, लेकिन ये जो दो विशेष मौके हैं जो मुझे समझ में आए वो आप लोगों के सामने पेश किया कि Chandrayaan 2 के विक्रम लैंडिंग के time पर असफलता हाथ लगी और अभी ICC men's world cup final जो 2023 का अहमदाबाद में हुआ, वहाँ भी भारत को निराशा हाथ लगी और भारत को trophy नहीं मिल पाई। तो दोस्तों, ऐसे दो मौक़ों पर ऐसी थोड़ी समय की संयोग वश कहें कि इन दोनों जगह ही प्रधानमंत्री की उपस्थिति थोड़ा अशुभ सी नज़र आई। लेकिन जब जब प्रधानमंत्री ने हौसला बढ़ाया है, तब तक उसका अगला जो परिणाम रहा वो बहुत ही शानदार रहा है। यहाँ भी जब icc world cup के Final में अहमदाबाद में भारत मैच हारा, तब प्रधानमंत्री ने कैप्टन सहित सभी खिलाड़ियों के साथ मुलाकात की और कहा कि प्री टीम India विश्व कप के दौरान आपकी प्रतिभा और दृढ़ संकल्प उल्लेखनीय रहा। आपने बहुत अच्छे जज्बे के साथ खेला और देश को बहुत गौरवान्वित किया। हम आज और हमेशा आपके साथ खड़े हैं। दोस्तों, साथ ही प्रधानमंत्री का ये बयान काफ़ी मायने रखता है और खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देते हुए उनकी हौसला अफजाई की, ये एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन एक अच्छी बात ये है कि इसरो में जब Chandrayaan 2 fail हुआ था, उसके बाद जब चंद्रयान थ्री गया तो शानदार सफलता हासिल हुई और प्रधानमंत्री जी उस time ऐतिहासिक क्षण में इसरो कंट्रोल रूम में नहीं थे। और यहाँ जब अभी Narendra Modi स्टेडियम में icc मेंस world cup का क्रिकेट का Final हुआ तो यहाँ पर Modi जी थी, असफलता लगी, लेकिन जिस हिसाब से इन्होंने यहाँ पर भी टीम India का हौसला बढ़ाया है, उससे साफ जाहिर है कि आने वाले समय में, आने वाले विश्व कप में भारत अवश्य trophy लेकर के आएगा। कहीं पर भी मैच हो, trophy अवश्य आएगी। ये प्रधानमंत्री की एक समझिए कि शुभ इनकी बधाइयाँ रहती हैं, बशर्ते कि प्रधानमंत्री जी Modi वहाँ पर उपस्थित न रहें ऐसे ऐतिहासिक मौके पर। ये सिर्फ एक समय का संयोग है, ऐसा दोस्तों हमेशा नहीं होता है, ना हमेशा होगा। ये सिर्फ ये दो ऐतिहासिक मौक़ों पर थोड़ा जो विश्लेषण देखने को मिला वो आप लोगों के सामने पेश किया। तो दोस्तों बताइएगा कि ये विश्लेषण कितना आपको सही दिख रहा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।